नमस्कार में उप्रिया बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है खबरों के तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर एद के पावन अफसर पर राजिपाल सहित बुख्यमंत्री ने दी बढ़ाई बिहार को मिले 28 नए अधिकारी चिल्ठला की धूप के बाद अब आंधी बारिश को लेकर अगले तीन दिन तक रहे अलग आईटी आई बे नामंकन के लिए अब 17 मई तक कर सकते हैं आवेद हैं राजिस्तान के खिलाफ मैक्स से पहले ही रिंको ने कहा था मैं बनूँगा मॉम अब चले बढ़ते हैं बिहार की शामदकी बड़ी खबरों की और वस्तार से इद के पावन अफसर पर राजिपाल सहित मुख्यमंत्री ने दीब बढ़ाई देश के साथ साथ पूरे बिहार में सबसे प्रसिद त्योहारों में से एक इद का त्योहार धुमधाम से मनाया ज़ा रहा है इसे बीच राजिके मुख्यमंत्री और राजिपाल ने भी बिहारवासियों को इद की बढ़ाई दी है इद के पावन अफसर पर राजिपाल ने ट्वीट करते में लिखा कि खुश्यों का ये त्योहार रमजान के पवित्र महीने के बाद आता है रोजेदार रमजान के महीने में रोजा रखते हैं और अलाह की इबादत करते हैं ये तियोहार आपसी प्रेम भाईच्वारा और एक जुटता का प्रतीक है। राजपाल ने इस पर्व को शांती सद्भाव हर्शोलास के साथ मनाने की अपील भी की। वही मुख्यमंत्री ने ट्वीट करते वे लिखा कि एद के मौके पर प्रदेश एवं देशवासी विशेश कर मुसलिम भाई बहनों को शुब काम नाए। खुदा इस मुबारक दिन पर हम सब पर अपनी रहमतों की बारिश करे और हम सबों के जीवन में सुख शांती सम्रद्धी आए। समाज में अमंचैन भाईचारा पूरे तोर पर कायम रहे। राजु के नगरपालिका चुनाफ की तैयारियों की गती धीमी राजु में नगरपालिका चुनाफ की तैयारिया धीमी पड़ गई है। संशोधित और अंतिम प्रकाशन नहीं किया गया है इनमें उतक्रमित नगर पंचायत मनेर उतक्रमित नगर पंचायत इसलामपुर शामिल है श्रधालों के लिए खुला राधा बांग के बिहारी जी का इसकॉन मंदिर बिहार की राधानी पट्टा में आखिरकार 12 साल के श्रधालों यहां भगमान के दर्शन कर सकेंगे। बिहार सरकार को बिहार सरकार प्रशासनिक सेवा के 28 ने अधिकारियों की नियुक्ति हुई है। इसके बाद प्रशासनिक काम में तेजी आने की उमीद जगी है। नालंदा राजकुमार को बेगुसराय श्वेता प्रियदर्शी को सीता मढ़ी में तैनाथ किया गया है। इसी तरह से बिहार के 28 अलग अलग जिलों में यह अधिकारी तैनाथ किये गये हैं। बिहार बालिका ग्रह के 41 और लड़कियां होटेल मानेश्मेंट की पढ़ाई के लिए जा रही हैं बैंगलोरो। बिहार के समाज का लियान विभाग बालिका ग्रह में रहने वाली लड़कियों को आतनेरभर बनाने के लिए देश के विभिनर राजियों में सिक्षा और ट्रेनिंग के लिए भेज रही हैं। कल्यान विभाग ने प्रस्ताव तयार किया है कि ट्रेनिंग पूरी करने के बाद राजिसरकार की तरफ से इन लड़कियों को हर महीने तीन साल तक दो-दो हजार मिल सके ताकि ये अपना जीवन यापन कर सके। जिलों में हलकी से मध्यम बारिश दर्श की गई। एक तरफ पश्रिमी पट्ना के कई ग्राम इन इलाकों में बुंदा बांदी हुई तो वहीं दूसरी तरफ जमुई बांका भागलपुर और मुंगेर में हलकी से मध्यम दर्श की बारिश हुई। वहीं उत्तर बिहार के लिए भी मौसर विभाग ने अलट जारी किया था। अगले तीन दिन्यानी के छे मई तक राज्यो के उत्तरी हिस्से में बिजली गिरने और आंधी पानी के आश्रंक का जिताई गई है। पटना म्यूजिम के परिसर में ख़दाई का हुआ स्वभारा प्राचीन पातले पुत्र का विस्तार पटना सीटी तक ही था। अब तक लोगों को यही जानकारी मिली थी कि पटना म्यूजियम परिसर में प्राचीन काल के अफशेश प्राप्त होने से ऐसा लग रहा है कि प्राचीन पाटले पुत्र का विस्तार पश्रिमी पटना तक था मालूम हो कि कुछ समय पहले पटना म्यूजियम परिसर में प्राचीन काल के अफशेश प्राप्त हुए थे जिसकी बाद से पटना म्यूजियम के परिसर में खोदाई की बात हुई थी जिसका शुभारब मुख्यमंत्रि ने बीते दिन किया मुख्यमंत्र नितीश कुमार ने बीते दिन पटना म्यूजियम परिसर के पुर्वी भाग में खुदाई का शिभारम किया जिसे अब खुदाई से मिलने वाले अफसेशों के आधार पर प्राचीन पाटले पुत्र के बारे में और भी नई जानकारी मिल सकेगी आईटी आई में नामांकन के लिए अब 17 माई तक कर सकते हैं आवेदन बिहार के शातर जो आईटी आई में नामांकन चाते हैं और किसी कारणवश पहली समय सीमा में आवेदन नहीं कर पाए हैं इसके साथ ही 29 माई को पुर्विनरधारित प्रवेश परिक्षा भी रद्ध कर दी गई है और अब ITI प्रवेश परिक्षा की तारीख के बाद में ज़ारी की जाएगी आपको बताते चले कि फॉर्ब में सुधार आप 19 से 21 माई राद 12 हुजे तक कर सकते हैं आपको ये भी ब सरकार सडक दुरघटाओं को लेकर अलर्ट है साथी भारी भरकम जाम से निजात दिलाने के लिए भी काम कर रही है इसी कड़ी में बिहार सरकार के सडक एबं पत्थ निर्बान मंत्री ने तिन नवीन ने केंद्रियस सडक निधी से बिहार में 15 आर ओबी बनाया जाने की ज चिले शामिल है इसके बन जाने से जाम और दुरघटा में कमी आएगी आपको बता दे कि बीते दिन उचिस्तर ये बैठक में बिहार स्टेट रोड डिवलप्मेंट कॉर्परेशन के अधिकारियों का विस्ट पर योजना प्रतिवेदन के लिए जरूरी कारवाई करने का निर्देश जारी किया गया है इसे बीच पत निर्मार मंत्री ने ये भी बताया कि गंगापत का विस्तार दिघा से शेरपूर तक और दिदारगन से बक्तियारपूर तक किया जाएगा बैंगलोरों से दर्भंगा जो आने वाली फ्लाइट अचनक पतना हुई डाइवर्ट बैंगलोर से रभंगा जो आ रही फ्लाइट बीति दिन डाइवर्ट होकर सोंबार को पतना पहुच गए इसकी बाद पट्टा से करीब स्पाइस जेट फ्लाइट के 154 यात्रियों को बस से दर्भंगा भेजा गया ये मामला बीते दिन शाम 6 बजे बैंगलोर से दर्भंगा की करीब पहुँच चुकी स्पाइस जेट की फ्लाइट डाइवर्ट दर्भंगा एरपोर्ट पर लांड नहीं हो पाई और डाइवर्ट होकर पट्टा एरपोर्ट पर लांड हुई हाला कि विमान के पटना आने की वजह सपश नहीं हो सकी और विमान कंपनी के वाने तो ओपरेशनल वजह से ऐसा करना पड़ा है हाला कि खाबर ये भी है कि इसकी पीछो दर्भंगा एटीसी तावर से संपर्क में होने वाली परिशानी को वजह बताये गया है चुराग पासवान की पार्टी ने 21 जुलो के प्रभारी किये मनोनित रामिलास पासवान की बेटे चुराग पासवान अपनी पार्टी रालो जुपा को लगातार बजबूती देने को लेकर काम करें इसी कड़ी में रालो जुपा पार्टी के प्रदेश अध्यक शुराज उतिवारी ने 21 जुलो के प्रभारी मनों उनितिये हैं आपको बता दे कि लोजपा में तूट होने के बाद चुराग पासवान ने अपनी पार्टी रालो जुपा में लगातार बदलाव कर रही है जिससे की बिहार की सियासत में अपनी पकड़ को मजबूत बनाने की कोशिश की गई है प्रशांद किशोर अपनी पार्टी की बीज बोने में जुटे देश के बड़े राजनेतिक रणीती कारवे से एक प्रशांद किशोर अब किसी पार्टी विशेश के लिए रणीती नहीं बनाएंगे क्योंकि अब वो खुद पार्टी बनाने जा रहे हैं जिसकी शिर्वात उन्हाने बिहार से की है, जिसकी बाद कोई राजनेतिक पार्टी माने या ना माने, लेकिन नीन्द सभी की उड़ी है। इसी कड़ी में प्रशांत किशोर पटना युनिवरसिटी के चातरों की बीच मंधन करने के पोलिटिकल रिहलसल करने में जुटके हैं। असर ना पढ़ने का दावा कर रहा है। इसी बीच राज़त के प्रिवक्ता ने भी कहा था कि इसका कोई असर नहीं पढ़ेगा। राज़त और अब भाजपा ने भी इस पर अपना बयान दिया है। ना दियों को क्या फर्क पड़ेगा। सुशील कुमार मोदी ने बकायदा ट्वीट करते वे ये उक्तबाते कही हैं। हिरसा में दो मामले की पुष्टी भी है, मही देश भर की बात करें तो बुधवार को जारी किये गए। पिछले 24 घंटी के आंखडों के मताबिक कोरोना के 2568 ने मामले सामने आए हैं। नहीं देश में कोरोना के सक्रिय मामलों की बात करें तो 19137 है, महीं 20 लोगों की जान भी दोरान गई है। राजस्थान के खिलाफ मैच से पहले ही रिंकु ने कहा था, मैं बनूँगा मॉम। कॉलकता के ब्रते ओल राउंडर खिलाडी रिंकु सिंग ने अपनी पारी की बदौलत कॉलकता को राजस्थान के खिलाख सोमवार को खेले गया मैच में जी डिलाया रिंकु सिंग ने 23 गेदो में 42 रनों की तेज पारी खेली और नितीश राना के साथ नाबाच श्यासत रनों की साजुतारी की जुसने सभी का ध्यान अपनी तरफ वाकरशित किया है इसी बीच रिंकु सिंग की एक और बात चर्चे में है दरसल माच के बाद नितीश राना ने बातचीत में रिंकु ने बताया है कि रविवार रात सोने से पहले उन्हाने अपनी हथेली पर 50 लिखा था रिंकु ने कहा मुझे लग रहा था कि मैं आज रन बना लूँगा मैंने मैन आफ दे मैच की ट्रॉफी जीतने का सपना देखा और मैंने खुद अपने हाथ में 50 लिखा और दिल बन ला लिया था और वाकई ऐसा हुआ भी रिंकु अर्थिश्र तक तो नहीं बना पाए आठ रनों से चूग गये लेकिन मैन आफ दे मैच जरूर ने कल हमारे दौरा पूछे गया सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी वीडियो केंट में आपका नाम नेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल क्यों राज का सवाल कुछ इस प्रकार है बिहार में आंधी बारिश से होने वाले जानमाल की छती को देखते वे क्या आपके छेतर में आप अदाप्रबंधन विभाग व दरूर बताया इसके साथ ही आज के लिए बिहार की बड़ी खबरों से बिलेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सिब्सक्राइब करें और बेल आइक को अंदवाना ना भूले धन्यवाद